दोस्तों नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Gurujiofficial और आज हम बात करने वाले हैं मोदी सरकार की योजनाओं पर। मोदी सरकार की कौन-कौन सी योजनाएं हैं जो परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हैं, उन सभी योजनाओं पर बात करेंगे और जो महत्वपूर्ण इवेंट हुए हैं उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। आपको कैसे पढ़ना है कि आप योजना किससे संबंधित है, उसके ब्रांड एम्बेसडर का नाम, पूरा नाम योजना का और वो कब शुरू की गई थी, इन चार चीज़ों पर आपको फोकस करना है। तो आइए शुरू करते हैं। मोदी जी ने जो शपथ ली थी वो 26 मई 2014 को ली और आते ही उन्होंने स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम का गठन किया अपनी पहली ही कैबिनेट मीटिंग में और जस्टिस एम बी शाह को उसका अध्यक्ष बनाया। इसके बाद अगर हम बात करें तो ये जो आप इसको ध्यान रखिए कि इसका गठन किस लिए किया गया था। इसका गठन किया गया था काले धन के लिए, काले धन का पता लगाने के लिए और किस तरीके से उस पर नकेल कसी जा सकती है, किस तरीके से विदेशों में जो काला धन जमा है उसका पहले पता लगाया जाए कि कितना काला धन है और उसको किस तरीके से वहाँ से वापस इंडिया में लाया जाए। इस पर यह कमेटी जो है विचार करेगी। आगे हम बात करें तो 10 जुलाई 2014 को उन्होंने नमामि गंगे योजना 2000 करोड़ रुपए के जो एलोकेशन के साथ अगले पाँच वर्ष के लिए ये शुरू की थी। तो 10 जुलाई 2014 का दिन याद रखिए, नमामि गंगे योजना। आगे बात करें तो 28 अगस्त 2014 को शुरू की प्रधानमंत्री जनधन योजना, जिसमें जीरो बैलेंस पर आपका अकाउंट खोला गया, पाँच हज़ार रुपये के ओवरड्राफ्ट की सुविधा आपको दी गई, साथ ही रुपे कार्ड आपको दिया गया। आगे बात करें 25 सितंबर 2014 को तो मेक इन इंडिया मिशन शुरू हुआ, जिसमें इंडिया को ग्लोबल इंडस्ट्रियल हब बनाने का सपना देखा गया और यहाँ पर वर्ल्ड की जो भी कंपनियाँ हैं उनको कहा गया कि आप इंडिया में आइए, इंडिया में रोजगार कीजिए, इंडिया में जो है अपना बिजनेस स्थापित की, कीजिए और इंडिया के लोगों को रोजगार दीजिए। ये महत्वपूर्ण योजना जो है थी मेक इन इंडिया मिशन और इसमें बहुत बड़ी मात्रा में कंपनियां आ भी रही हैं और अभी इंडिया को बहुत बड़ी मात्रा में जो है एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने की आवश्यकता है। आगे हम बात करें तो 25 सितंबर 2014 को ही दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्या योजना शुरू की गई। Ninety eighth birth anniversary of Pandit Deendayal Upadhyay, जो अंठानवेवां उनका जो जन्मदिन था उस पर जो है ये योजना शुरू की गई थी। प्रधान दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्या योजना, याद रखिए इस योजना को, 25 सितंबर 2014, ये डेट भी आप याद रखिए। अब आ जाते हैं और आगे बात करते हैं 2 अक्टूबर 2014 की। तो 2 अक्टूबर फेमस दिन है 2 अक्टूबर, और इसी दिन जो है महात्मा गांधी जी का जो सपना है स्वच्छ भारत को लेके, उस स्वच्छ भारत मिशन शुरू किया गया। भारत की स्वच्छ भारत को स्वच्छ करना इसका लक्ष्य था। 2 अक्टूबर 2019 तक भारत को स्वच्छ किया जाए, ये इसका लक्ष्य है। तो 2 अक्टूबर 2014 को शुरू किया गया स्वच्छ भारत मिशन।
अब आ जाते हैं, बात करते हैं अक्टूबर में 11 अक्टूबर की। 11 अक्टूबर 2014 को गांव के लिए ही एक और योजना शुरू की गई। गांव में किस तरीके से जो वहां के प्रतिनिधि हैं, उस गांव गांव से जो प्रतिनिधि आते हैं, चाहे वो सांसद हों या विधायक हों, तो विधायकों के लिए तो नहीं, लेकिन सांसद जो है अपना एक गांव चुन सकते हैं। सांसदों के लिए योजना शुरू की गई थी सांसद आदर्श ग्राम योजना। इसमें वो एक गांव को अपने जो है गोद ले सकते हैं, उसको डेवलप कर सकते हैं। और बहुत ही अच्छी योजना सांसद आदर्श ग्राम योजना जो है शुरू की गई थी। और ये कब शुरू की गई थी? Birth anniversary of Jayaprakash Narayan. तो जयप्रकाश नारायण जी की बर्थ एनिवर्सरी पर ये योजना शुरू की गई थी। तो याद रखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये क्वेश्चन आ चुका है कि जो सांसद आदर्श ग्राम योजना है ये किन की बर्थ एनिवर्सरी पर शुरू की गई थी। तो श्री जयप्रकाश नारायण जी, इनकी बर्थ एनिवर्सरी पर ये योजना शुरू की गई थी, इसको आपको याद रखना है। अब आ जाते हैं आगे और बात करते हैं 14 नवंबर 2014 की। तो 14 नवंबर 2014 को उड़ान योजना शुरू की गई। तो उड़ान में आप कंफ्यूज मत होना, 2014 में जो योजना उड़ान शुरू की गई थी वो लड़कियों की उच्च शिक्षा को प्रोत्साहन देने के लिए की गई थी। तो 14 नवंबर 2014 की जो उड़ान स्कीम है वो लड़कियों की शिक्षा को प्रोत्साहन देने के लिए है, लड़कियों की उच्च शिक्षा को प्रोत्साहन देने के लिए है। और इसके अतिरिक्त अगर 2017 की हम बात करें तो 2017 में जो उड़ान स्कीम शुरू की गई है वो उड़ने से संबंधित और उसका पूरा नाम है उड़े देश का आम नागरिक। तो याद रखिए इन दोनों उड़ान योजनाओं में थोड़ा सा अंतर है। अब आ जाते हैं 14 नवंबर 2014 को उड़ान योजना के बाद अब हम बात करेंगे 25 दिसंबर 2014 की। तो 25 दिसंबर 2014 को याद रखिएगा, बहुत ही फेमस एक कार्यक्रम जिसका नाम है मिशन इंद्रधनुष। इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं और सात रोग जो टीकाकरण से जिन रोगों से हम बच सकते हैं, छोटे बच्चे जीरो से छः उम्र के जो बच्चे हैं और प्रेग्नेंट वुमन हैं वो उन रोगों से बच सकती हैं अगर वो टीकाकरण जो है उनका हो जाता है। तो ये मिशन जो है इसीलिए शुरू किया गया है कि सारे के सारे जो हमारे जीरो से छः उम्र के बच्चे हैं और प्रेग्नेंट वुमन हैं उनको जो है टीकाकरण कर दिया जाए उनका, जिससे कि ये डिप्थीरिया, काली खांसी, टिटनेस, पोलियो, ट्यूबरक्लोसिस, मीजल्स और हेपेटाइटिस बी जो है उनको ना हो। ये सारे के सारे रोग हैं जिनको टीकाकरण से इनसे बचा जा सकता है। अब हम बात करते हैं एक जनवरी 2015 की। तो एक जनवरी 2015 को Guinness book of world records में शामिल हमारी बहुत ही महत्वपूर्ण योजना जिसका नाम है पहल, ये पहल योजना शुरू की गई थी। इसमें जो है direct benefit transfer of LPG, यानी कि एलपीजी का डायरेक्ट बेनिफिट हो रहा था ट्रांसफ़र, और जो है Guinness book of world records ने इसको कहा कि ये जो है विश्व की सबसे बड़ी जो है हस्तांतरण की योजना है, कैश हस्तांतरण की योजना है। तो इसमें जो है पैसे का हस्तांतरण बहुत बड़े लेवल पे हो रहा है, ट्रांजेक्शन हो रहा है। तो ये इस योजना को Guinness book of world records में शामिल किया गया। एक जनवरी 2015 को शुरू हुई थी पहल योजना। आगे हम बात करें एक जनवरी 2015 को ही नीति आयोग नीति आयोग जो है उस, उसका गठन हुआ और नीति आयोग का पूरा नाम है national institute for transforming India और इसके जो पदेन अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं। आगे हम बात करें 21 जनवरी 2015 को एक और योजना शुरू हुई, वो थी हृदय योजना। हृदय योजना का पूरा नाम है heritage city development and augmentation योजना। तो इसमें जो विरासत शहर हैं, उन शहर हैं, उन शहरों को डेवलप करने के लिए ये योजना शुरू की गई थी। इसमें जो आइडेंटिफाई सिटी हैं वो अजमेर, अमरावती, अमृतसर, बादामी, द्वारका, गया, कांचीपुरम, मथुरा, पुरी, वाराणसी एवं वारंगल और बेलांकन्नी, ये सारी की सारी सिटी जो आइडेंटिफाई की गई थी इनको डेवलप करने के लिए ये योजना शुरू की गई थी, heritage city development and augmentation योजना। तो अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्ट्री जो है इस योजना को इम्प्लीमेंट कर रही है। याद रखिएगा इसकी डेट 21 जनवरी 2015। आगे आ जाते हैं और बात करते हैं 22 जनवरी 2015 की। तो 22 जनवरी 2015 को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बहुत ही महत्वपूर्ण योजना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ शुरू की गई। लगभग 100 शहरों में जहां निम्न लिंगानुपात है वहां इस योजना को शुरू किया गया और इसका शुभारंभ जो है वो हुआ था हरियाणा के पानीपत से। और साक्षी मलिक जी इसकी ब्रांड एम्बेसडर हैं, साथ ही साथ माधुरी दीक्षित भी इसकी ब्रांड एम्बेसडर हैं। तो 22 जनवरी 2015 बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ ये योजना शुरू की गई थी। आगे योजना की बात करें तो सुकन्या समृद्धि योजना 22 जनवरी 2015 को बेटियों से संबंधित जो योजनाएं हैं वो शुरू हुई थी। तो उसमें ही सुकन्या समृद्धि योजना लड़कियों के भविष्य को देखते हुए शुरू की गई। इसमें जो है लड़की लड़की के जो माता पिता हैं वो अकाउंट खोल सकते हैं, उसमें जो है वो पैसे जमा करें, डेढ़ लाख रुपए तक उसमें जमा किए जा सकते थे पर ईयर। और जो है उनका जब लड़की की उम्र जो है ट्वेंटी वन ईयर्स की हो जाती है तो उनको जो मैच्योर होने पर जो राशि है वो नाइन पॉइंट वन परसेंट के इंटरेस्ट के हिसाब से कैलकुलेट करके दे दी जाती है। तो ये जो है योजना सुकन्या समृद्धि योजना शुरू की गई थी 22 जनवरी 2015 को। 17 फरवरी 2015 को बहुत महत्वपूर्ण सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम जो है शुरू की गई थी। इसमें जो है किसानों की जो मिट्टी है उसका चेकअप किया जाएगा कि उसमें जो है कौन से तत्व की कमी है, कौन सा जो है उसमें तत्व कम मात्रा में है या कौन सा अधिक है, जो अधिक है उसको किस तरीके से जो है बैलेंस में लाया जा सकता है। साथ ही साथ जो कम है उसके लिए आप कौन-कौन से जो है उर्वरकों का यूज़ करें जिससे कि आपकी जो सॉइल है उसकी हेल्थ बनी रहे और आपको जो अच्छे अच्छी पैदावार है वो भी मिल सके और सॉइल की जो हेल्थ है वो ख़राब ना हो, क्योंकि अभी इस समय देखा जा रहा है कि सॉइल की हेल्थ ख़राब हो रही है, ज़्यादा पैदावार के चक्कर में लोग सॉइल को ख़राब कर रहे हैं। तो सॉइल हेल्थ कार्ड बनेगा, जिस प्रकार से एक बच्चे का होता है टीकाकरण का कार्ड होता है, उसी प्रकार से सॉइल हेल्थ कार्ड बनेगा जिसमें सॉइल की पूरी की पूरी जानकारी होगी। तो ये जो है अलग-अलग मोबाइल लैब्स भी इसमें क्रिएट की जा रही हैं कि मोबाइल लैब्स जो होंगी वो जगह-जगह गाँव में जाएंगी और वहाँ पर अपना सैंपल लेंगी, वहीं चेक करेंगी और लोगों को सॉइल हेल्थ कार्ड देंगी। 17 फरवरी 2015 को सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम जो है वो शुरू की गई थी। आगे आ जाएं और बात करें 3 मार्च 2015 की, तो 3 मार्च 2015 को बहुत ही महत्वपूर्ण किसान विकास पत्र लॉन्च किए गए थे। किसान विकास पत्र में आप जो है खरीद सकते हैं इसको पत्र को, और इसमें जो है आपको एक हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये, दस हज़ार और साथ ही साथ पचास हज़ार रुपये तक के आप किसान विकास पत्र खरीद सकते हैं। और इसमें आपको जो है आपकी इनकम को डबल करने का वादा किया गया है। 100 महीने में जो पैसा आपका डबल हो जाएगा ऐसा इसमें कहा गया है और हो जाता है 100 महीने में आपका पैसा जो है इसमें डबल हो जाएगा किसान विकास पत्र में। और ये सबसे पहले जब किसान विकास पत्र लाए गए थे तो ये लाए गए थे 1988 में। आ जाते हैं आगे और बात करते हैं 9 मार्च 2015 की। 9 मार्च 2015 को प्रसाद योजना शुरू की गई। तो प्रसाद से ही आप समझ सकते हैं कि धर्म से रिलेटेड योजना है। तो प्रसाद योजना 9 मार्च 2015, पूरा नाम है pilgrimage rejuvenation and spiritual augmentation drive. तो पर्यटन मंत्रालय के द्वारा ये शुरू की गई। World class tourism infrastructure create करने के लिए अमृतसर, अजमेर, अमरावती, द्वारका, गया, कांचीपुरम, केदारनाथ, कामाख्या, मथुरा, पुरी, वाराणसी और बेलंकन्नी में ये योजना जो है वहाँ के जो है इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करने के लिए और जो वर्ल्ड क्लास टूरिज्म इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पर क्रिएट करने के लिए शुरू की गई थी। पूरा नाम है प्रसाद और पूरा अगर हम इसको, इसका जो है एक एक वर्ड अगर हम बताएं तो वो होगा pilgrimage rejuvenation and spiritual augmentation drive. तो प्रसाद से आप समझ लीजिए कि तीर्थ से संबंधित है, तीर्थ के रिजुविनेशन से संबंधित है और स्पिरिचुअल है ये। आगे हम बात करें तो बात करेंगे 9 मार्च 2015 की। बहुत ही महत्वपूर्ण योजना स्वदेश दर्शन योजना शुरू की गई थी 9 मार्च 2015 को। 8 अप्रैल 2015 की बात करें तो मुद्रा योजना बहुत ही ज़्यादा फेमस और मुद्रा का पूरा नाम आपको याद रखना है। 8 अप्रैल 2015 ये डेट भी आपको याद रखनी है। पूरा नाम है micro units development and refinance agency. छोटे स्टार्टअप और उद्यमियों को लोन का वितरण करने हेतु पचास हज़ार से दस लाख रुपए तक का उनको लोन दिया जाएगा। शिशु, किशोर और तरुण ये कैटेगरी में उनको बांटा गया है। तो ये योजना शुरू की गई थी 8 अप्रैल 2015 को। आगे एक और योजना बात करेंगे, 1 मई 2015 को शुरू की गई, नाम है उजाला स्कीम। उजाला स्कीम जो है Unnat Jyoti by affordable LEDs for all. तो ये जो है इसको बचत लैंप योजना की जगह इसको लाया गया था। तो इससे जो है एलईडी वितरण का इसमें कार्यक्रम है कि सबको जो है एलईडी वितरण की जाए, जिससे कि जो है बिजली की खपत भी कम होगी और जो है अच्छी लाइट भी लोगों को मिल सकेगी, अच्छा प्रकाश लोगों को मिलेगा। तो एलईडी के वितरण से संबंधित योजना है उजाला, Unnat Jyoti by affordable LEDs for all, 1 मई 2015। आगे बात करें तो 9 मई 2015 को एक साथ तीन योजनाएं प्रधानमंत्री जी ने शुरू की और तीनों की तीनों बहुत ही महत्वपूर्ण योजनाएं हैं।
इसमें हम बात करें तो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री अटल पेंशन योजना, बहुत ही शानदार योजना है तीनों की तीनों। जीवन ज्योति बीमा योजना में आपको तीन सौ तीस रुपये पर एनम जो है आपका अकाउंट से ऑटो डेबिट हो जाएगा। ऑटो डेबिट के बाद जब आपका जो ये पीरियड शुरू होगा उसके बाद आपको जो है इसमें फिर जो है दो लाख रुपए तक का इसमें प्रावधान है, आपको बीमा कवर मिलेगा दो लाख रुपए तक का। साथ ही साथ हम अगर बात करें प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना की तो बारह रुपये जो है ऑटोमेटिकली ऑटो डेबिट हो जाते हैं आपके अकाउंट से पर ईयर, और इसमें भी आपको जो है एक लाख रुपए तक का बीमा कवर है। और साथ ही साथ अगर कोई डिसेबिलिटी हो जाती है तो इसमें और भी ज़्यादा तीस हज़ार रुपये तक का भी प्रावधान है अलग से। हम अगर बात करें तो प्रधानमंत्री अटल पेंशन योजना की, तो इसमें आपको एक हज़ार रुपये से पाँच हज़ार रुपये तक का पेंशन मिलेगा और कुछ पीरियड है उस पीरियड तक आपको जो है जितनी राशि है वो जमा करना पड़ेगी। साठ साल के बाद आपको ये इसका लाभ मिलेगा। चौबीस जून 2015 को एक और स्कीम शुरू हुई, नाम है अमृत स्कीम, पूरा नाम है Atal mission for rejuvenation and urban transformation. तो अर्बन ट्रांसफॉर्मेशन के लिए शहरों के लिए योजना शुरू की गई थी चौबीस जून 2015 को। तो इसमें बेसिक फैसिलिटीज़ अवेलेबल हो, सारे अर्बन जो है एरियाज़ हैं उनको बेसिक जो फैसिलिटीज़ हैं, नल की सुविधा हो, लाइट की सुविधा हो, जितनी भी जो सुविधाएँ हैं ड्रिंकिंग वाटर की, सैनिटेशन की, और ये सारी की सारी सुविधाएँ उनको प्राप्त हो सकें, इसलिए 24 जून 2015 को ये स्कीम शुरू हुई। अब हम बात करेंगे 25 जून 2015 की स्मार्ट सिटी योजना शुरू हुई। 25 जून 2015 को 100 स्मार्ट सिटी जो है और बाद में इकसठ और एडिट ऐड कर दी गई, तो ये योजना शुरू हुई थी 25 जून 2015 को। इसमें मध्य प्रदेश के जो शहर शामिल थे वो थे भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, सतना, उज्जैन, सागर, ये सारे के सारे शहर इसमें शामिल थे। 25 जून 2015 को स्मार्ट सिटी योजना शुरू की गई थी। अब हम बात करते हैं 25 जून 2015 को, तो बहुत ही महत्वपूर्ण योजना प्रधानमंत्री आवास योजना, सभी के लिए घर इसमें लक्ष्य था। दो करोड़ नए घर बनाने का 2022 तक इसमें लक्ष्य तय किया गया। तो 25 जून 2015 को शुरू हुई प्रधानमंत्री आवास योजना। एक जुलाई 2015, एक जुलाई 2015 को डिजिटल इंडिया मिशन शुरू हुआ। इसके जो ब्रांड एम्बेसडर वो प्रतीक मिस्त्री, और ये इन्होंने एक बुक लिखी है सिक्स्थ सेंस बुक, और ये जो इन्होंने जो टच स्क्रीन होता है इसके ऊपर बहुत रिसर्च भी इन्होंने की थी प्रतीक मिस्त्री जी ने। और इसके एक और जो है ब्रांड एम्बेसडर हैं वो हैं सत्यव्रत जगबानी और कृति तिवारी। कृति तिवारी जो है वो एमपी में डिजिटल इंडिया मिशन की ब्रांड एम्बेसडर हैं, तो याद रखिएगा। एक जुलाई 2015 को प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना शुरू की गई और प्रधानमंत्री जी ने नारा दिया था पर ड्रॉप मोर क्रॉप। तो 2020 तक किसान की आय को दुगनी करने का इसमें लक्ष्य रखा गया और उन्होंने कहा था कि अगर जो है किसान को पानी दे दिया जाए तो वो है ज़मीन से वो सोना उगा सकता है। ये क्षमता किसान के अंदर होती है, तो सभी को जो है पानी उपलब्ध कराना सिंचाई के लिए ये इस योजना का मुख्य लक्ष्य है। आगे हम बात करें तो फिर योजना जो शुरू की गई वो की गई 15 जुलाई 2015 को स्किल इंडिया मिशन शुरू हुआ और इसमें जो है इसके जो ब्रांड एम्बेसडर थे वो थे सचिन तेंदुलकर। 15 जुलाई 2015 को ये योजना शुरू हुई, स्किल इंडिया मिशन। आगे हम बात करें तो बात करेंगे हम 16 जुलाई 2015 की। 16 जुलाई 2015 को प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना शुरू की गई। तो बहुत ही महत्वपूर्ण ये योजना है। 16 जुलाई 2015 को यूथ के कौशल विकास के लिए योजना शुरू की गई थी, उनको स्किल किया जाए क्योंकि बड़ी मात्रा में यूथ हैं और सबको जो है पब्लिक सेक्टर में जॉब मिलना बड़ा कठिन होता है, इसलिए उनको प्राइवेट सेक्टर में भी उनको रोजगार के अवसर पैदा हों और उनको जो है उनके हुनर को बढ़ाया जाए, इसलिए योजना शुरू की गई थी प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 16 जुलाई 2015 को। आगे आ जाएं और बात करते हैं 25 जुलाई 2015 की। 25 जुलाई 2015 को दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, राजीव गांधी विद्युतीकरण योजना को इसमें जो है मर्ज किया गया था, उसकी जगह पर ये जो है योजना शुरू की गई है, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना 25 जुलाई 2015 को। आ जाते हैं 31 जुलाई की बात करते हैं। 31 जुलाई 2015 को सागरमाला परियोजना, वर्तमान बंदरगाहों को आधुनिक बनाना इसका लक्ष्य था और ये जो योजना है अभी चल रही है। जो भी अभी पोर्ट्स हैं इंडिया के उन सबको जो है वर्ल्ड क्लास बनाया जा रहा है इस योजना के अंतर्गत। तो 31 जुलाई 2015 को याद रखिए सागरमाला परियोजना शुरू की गई। 1 नवंबर 2015 की बात करें तो विकल्प योजना शुरू की गई। विकल्प योजना में आपको अल्टरनेट ट्रेन एकोमोडेशन स्कीम है। इसमें आपको अगर आपका जो रिजर्वेशन है उसमें आपको जो ट्रेन है वेटिंग में अगर आप हैं और आपका जो कंफर्म नहीं हो पाता है टिकट, तो आपको जो दूसरी उसी रूट की ट्रेन है उसमें आपको टिकट अवेलेबल करा दिया जाता है। तो ये है विकल्प योजना, 1 नवंबर 2015 को ये शुरू की गई। आगे बात कर लेते हैं गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम की। तो 4 नवंबर 2015 को गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम शुरू की गई। इसमें सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड जारी किए गए, इंडियन गोल्ड कॉइन्स जारी की गई। तो जो है सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड इस प्रकार के बॉन्ड होते हैं कि आपको जो है कागज़ खरीदना होता है, एक बॉन्ड खरीदना होता है उस गोल्ड की कीमत का, और फिर वो जो जब आप उसको वापस से जो है आप खरीदते हैं, मतलब आप वो आपका गोल्ड की तरह हो जाता है और गोल्ड का जो प्राइस होता है वो उसके बराबर चलता है। जब आप उसको जो है अपना लेंगे वापस और तो आपको जो पैसा मिलेगा वो आपको उस समय का जो गोल्ड प्राइस है उसके आधार पर आपको वो पैसा मिलेगा। तो ये सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड होते हैं। इसके अतिरिक्त अगर हम बात करें तो इंडिया गोल्ड कॉइन्स भी जारी की गई थी। इसमें अशोक चक्र और महात्मा गांधी की तस्वीर जो है कॉइन्स पर थी। ये गोल्ड मोनेटाइजेशन कुछ स्कीम लॉन्च की गई थी 4 नवंबर 2015 को। आगे बात करते हैं तो 20 नवंबर 2015 को उदय स्कीम लॉन्च की गई, उज्जवल डिस्कॉम एश्योरेंस योजना। तो उज्जवल डिस्कॉम एश्योरेंस योजना जो है जितनी भी डिस्कॉम कंपनीज हैं उनको जो है उनके जो डेप्ट है उसको जो है सरकार ने किस तरीके से उसका जो है डेप्ट का हल निकाला जाए और उनको डेप्ट फ्री करा जाए, इसके लिए योजना शुरू की गई थी 20 नवंबर 2015 को, उज्जवल डिस्कॉम एश्योरेंस योजना। आगे हम बात करें 16 जनवरी 2016 की। तो स्टार्टअप इंडिया स्टार्टअप को प्रमोट करने के लिए 16 जनवरी 2016 को ये योजना शुरू की गई, स्टार्टअप इंडिया। तो जितने भी जो एंटरप्रेन्योर्स हैं नए, उनके स्टार्टअप को क्रिएट करने के लिए, उनको बूस्ट करने के लिए और उनको हेल्प करने के लिए योजना शुरू की गई थी 16 जनवरी 2016 को। आ जाते हैं 22 फरवरी 2016 को। तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी रर्बन मिशन 300 रूरल क्लस्टर्स को विकसित करने का इनका लक्ष्य था। तीन साल के अंदर 2016 में ये योजना शुरू की गई है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रर्बन मिशन। तीन मार्च 2016 को सेतु भारतम योजना, सेतु भारतम योजना, इसमें सारे जो राष्ट्रीय राजमार्गों को रेलवे क्रॉसिंग से फ्री करना था, 2019 तक इसका लक्ष्य था जो अभी चल रहा है। तो तीन मार्च 2016 सेतु भारतम योजना। आगे आ जाते हैं डीबीटी स्कीम फॉर केरोसिन भी शुरू की गई एक अप्रैल 2016 को। तो पहले एलपीजी के लिए, बाद में केरोसिन के लिए भी योजना शुरू की गई एक अप्रैल 2016 को। पाँच अप्रैल 2016 को स्टैंड अप योजना, बहुत ही फेमस योजना स्टैंड अप योजना, उद्यमिता को बढ़ावा देना इसका लक्ष्य था। S C S T women specially उनकी उद्यमिता को बढ़ावा देना इस योजना का लक्ष्य था। पाँच अप्रैल 2016 को शुरू की गई स्टैंड अप योजना। आगे बात करें, बात करेंगे चौदह अप्रैल 2016 की। चौदह अप्रैल 2016 को ग्रामोदय से भारत उदय अभियान शुरू किया गया। बहुत ही महत्वपूर्ण है ग्रामोदय से भारत उदय अभियान, क्योंकि गांव के उदय से ही पूरा इंडिया जो है वो उदय हो सकता है। तो इसलिए ये योजना जो शुरू की गई उसका नाम था ग्रामोदय से भारत उदय अभियान। One twenty fifth birth anniversary of Baba Saheb, तो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की जो 125वीं बर्थ एनिवर्सरी थी उस पर महू में प्रधानमंत्री मोदी ने ग्रामोदय से भारत उदय अभियान का शुभारंभ किया। 14 अप्रैल से 24 अप्रैल तक ये जो है चलना था कार्यक्रम। चौदह अप्रैल से 24 अप्रैल पंचायती राज दिवस जो होता है तब तक ये कार्यक्रम चला, जो है ग्रामोदय से भारतोदय। आगे बात करें एक मई 2016 की, तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना बलिया उत्तर प्रदेश से लॉन्च हुई। एलपीजी कनेक्शन जो है वुमेन के लिए, इसमें सारे बीपीएल हाउस होल्ड्स को जो है एलपीजी कनेक्शन देने का कार्यक्रम था और अभी दिए जा रहे हैं। एक मई 2016 को प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। अब आगे बात करें 20 नवंबर 2016 की, तो 2022 तक सभी के लिए आवास मिशन को पूरा करने हेतु लाभार्थियों का चयन ग्राम सभा द्वारा किया जाएगा। पूरा का पूरा ये जो मिशन है ये जो है लोगों को घर देने के लिए है और इसमें जो है लाभार्थियों का चयन किया जा रहा है। ग्राम सभा निर्णय लेती है कि किन लोगों को जो है इसमें हाउस की ज़रूरत है और उनको जो है फिर हाउस के लिए अलग अलग तीन चार किस्तों में उनको पैसा दिया जाता है। तो 20 नवंबर 2016 को ये योजना शुरू हुई सभी के लिए आवास को पूरा करने के लिए।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं तो 30 मई 2016 को गंगा जल डिलीवरी स्कीम, गंगा जल डिलीवरी स्कीम जिसमें जो है पोस्ट है, भारतीय जो पोस्ट है उसके द्वारा आपके घर पे गौमुख और ऋषिकेश का गंगा जल डिलीवर किया जाएगा। ये योजना शुरू की गई 30 मई 2016 को। तो बहुत ही शानदार आपके लिए ये योजना हो जाती है क्योंकि गंगा जल के लिए आपको वहाँ नहीं जाना पड़ेगा और डायरेक्ट गंगा जल आपके घर तक आ जाएगा। इसमें आपको शायद दो सौ निन्यानवे रुपये देना होंगे, इस प्रकार की योजना है। और 14 अप्रैल 2017 को ग्राम उदय से भारत उदय ये योजना शुरू की गई 14 अप्रैल 2017 को, और इसमें महू से ये शुरू की गई और चौबीस अप्रैल पंचायती राज दिवस तक ये योजना चली। ये हमने बात की सारी योजनाओं की। इसके बाद हम और बात कर लेते हैं, हमने प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की बात कर ही ली है और इन सभी योजनाओं की हमने बात कर ली है। चलिए यहाँ पर हम कुछ और योजनाओं की बात करेंगे। तो हमने ग्राम उदय से भारत उदय की बात की है। 16 दिसंबर 2014 को ही हम बात करें तो जो शुरू हुआ था वो हुआ था राष्ट्रीय गोकुल मिशन। बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है 16 दिसंबर का दिन 2014। तो याद रखिए इसमें कुछ आपको थोड़ा सा लगेगा कि अब 2017 के बाद 2014 आ गया है, लेकिन इन जो स्कीम है ये लास्ट में मैंने ऐड की हैं जो कि महत्वपूर्ण है और पहले मैं ऐड नहीं कर पाया था, इसलिए इनको भी याद रखिए। राष्ट्रीय गोकुल मिशन स्वदेशी न, जो दुग्ध नस्ल की जो गायें हैं अच्छा दूध देती हैं उनको बढ़ावा देना इस योजना का लक्ष्य है। राष्ट्रीय गोकुल मिशन 16 दिसंबर 2014 को ये शुरू हुआ। 3 मार्च 2016 को सेतु भारतम हमने पहले डिस्कस कर लिया है। 9 जून 2016 को प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान, गरीब और जो प्रेग्नेंट वुमन होती हैं, गरीब होती हैं, उनको जो हेल्थ प्रोवाइड कराना, उनकी हेल्थ फैसिलिटीज़ को बढ़ाना इस योजना का लक्ष्य है। 9 जून 2016 को ये योजना शुरू की गई थी। आगे बात करें तो 27 अप्रैल 2017 को योजना शुरू की गई उड़ान, उड़े देश का आम नागरिक, नेशनल सिविल एविएशन जो है पॉलिसी जो कि 15 जून 2016 को लाई गई थी, उसका जो ये, ये जो है ये की कंपोनेंट है। और उसमें जो है आ, कहा गया था कि जो है गांव के जो व्यक्ति हैं उनको भी आ, उड़ने का जो है मौका मिल सके, वो भी हवाई यात्रा कर सकें। तो प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि जो हवाई चप्पल पहनता है वो भी हवाई जहाज़ की यात्रा कर पाएगा इस योजना से। तो ये है नेशनल सिविल एविएशन पॉलिसी की उड़ान योजना। अब हम कुछ महत्वपूर्ण इवेंट्स की बात करेंगे जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो भारत छोड़ो आंदोलन के 75 साल पूरे हो गए हैं। 9 अगस्त 2017 को, 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था। तो आगे बात करें राष्ट्रीय हथकरघा दिवस, ये भी बहुत महत्वपूर्ण रहा। इस 2017 में 7 अगस्त को मनाया गया थर्ड राष्ट्रीय हथकरघा दिवस।
अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस एक जून दो हज़ार, सॉरी, इक्कीस जून दो हज़ार सत्रह को मनाया जाता है योग दिवस। योग दिवस बहुत फेमस है। प्रधानमंत्री जी ने आह्वान किया था सभी देशों से, तो बड़ी मात्रा में जो है 177 के करीब कंट्रीज़ ने उसको जो है अडॉप्ट किया था योग दिवस को, और मनाया जा रहा है। बड़ी बड़ी ही उत्सुकता के साथ लोग इंतजार करते हैं इक्कीस जून का योग दिवस का, तो ये भी याद रखिए। इसके अलावा 15 अगस्त 2016 को भारत की आज़ादी के हुए 70 साल, 2022 तक न्यू इंडिया का सपना प्रधानमंत्री मोदी ने देखा। और एक और कार्यक्रम शुरू हुआ संकल्प से सिद्धि योजना, भारत छोड़ो आंदोलन की जो है पचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर शुरू हुआ ये कार्यक्रम संकल्प से सिद्धि, और इसमें अगस्त 2017 को प्रधानमंत्री के द्वारा शुरू हुआ। और उद्देश्य जो इसका है वो है संकल्प के माध्यम से प्राप्ति की जाए। 2022 तक इस कार्यक्रम का उद्देश्य है देश की अर्थव्यवस्था में नागरिकों और समाज में सुधार लाने का इसका जो कार्यक्रम है, और उसमें कई बदलाव लाने की कोशिश की गई है कि देश की अर्थव्यवस्था में और नागरिकों के जीवन स्तर में भी सुधार लाया जाए। सात सूत्रीय कार्यक्रम इसमें तय किया गया है। आगे बात करें तो 2022 तक किसानों की आयु को दुगनी करने का भी लक्ष्य इसमें शामिल है। साथ ही साथ अगर हम देखें तो अगस्त का महीना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए अगस्त में इसको शुरू किया गया है संकल्प से सिद्धि। देखिए, एक अगस्त 1920 असहयोग आंदोलन शुरू हुआ एक अगस्त 1920 को। इसके बाद 9 अगस्त 1942, यानी अगस्त की बात चल रही है यहाँ पर, 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन शुरू हुआ, 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश स्वतंत्र हो गया। तो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है ये अगस्त का महीना, इसलिए अगस्त में शुरू किया गया संकल्प से सिद्धि कार्यक्रम। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो शेयर करके हमको प्रमोट कीजिए, हमारा हौसला ज़रूर बढ़ाइए, क्योंकि आपके लिए एक अच्छा वीडियो बनाने का प्रयास मेरा रहता है। और अगर आप हमें प्रमोट करेंगे तो निश्चित रूप से ये एक बहुत अच्छी बात होगी, क्योंकि अच्छी चीज़ों को प्रमोट करना चाहिए। और ये जो वीडियो है काफ़ी मशक्क़त के बाद तैयार हुआ है, काफ़ी ज़्यादा इसमें मेहनत लगी है। तो सभी अपने जो मित्र हैं तैयारी कर रहे हैं एग्ज़ाम की, उन सभी के लिए इसको आपको शेयर करना चाहिए। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much.